नमस्कार स्वागत है आपका हमारे चनल पर मैं हूँ आपके साथ शिप्रासैनी माहराश्ट में सिंदू तुर्क में चिला सहकारी पैंक के चुनाव हुए जिसमें बीजेपी ने बड़ी चीत हासिल की और ये चीत महाफिकास अगाडी सरकार के लिए बड़ा छटका मानी चा रही है और कहीं न कहीं अब इस हार का असर भी देखने को मिल रहा है महाफिकास अगाडी सरकार में मंत्री और NCP के नेता नवाफ मलिक का बयान साफ ने आया है याथी उन्होंने बीजेपी पर निशाना साधा है जिस तरीके से बीजेपी सिंधु दुर्ग जिला सहकारी पैंक में हुई इस जीत पर जेश्ट मना रही है और लगातार महाफिकास अगाडी सरकार पर हमलावर है जाहिर तोर पर सिंधु दुर्ग जिला सहकारी पैंक का जो चुनाव अभी तक रहा है वो शिवसेना का गड़ रहा है और उसमें बीजेपी ने सेंध लगाई है हालकि इस तोरान बीजेपी को रोकने की तमाम कोशिशे भी महाविकास अगाडी सरकार की ओर से की गई नारायन राने और उनके परिवार को रोकने की तमाम साजिशे और सडियंद रचे गए लेकिन महाविकास अगाडी सरकार काफियाब नहीं हो पाई और बीजेपी ने इस चुनाव में 19 सीटों में से 11 सीटे हासिल की तो वहीं महज 8 सीटे जो थी वो शिवस्देना और महाविकास अगाडी सरकार के खाते में पहुची यही वज़ा है कि इस तरीकी के बयान जो है वो अब इन चुनाव में जीत के बाद महाविकास अगाडी सरकार की और से जाफने आ रहे हैं महराष्ट के अलवस्वंख्यक मंत्री और साथ ही एनसीपी के नेता नवाह मलिक ने मीडिया से बातचीत करते हुए कि कहा है कि उस वक्त उन्हों ने यानि बीजेपी ते जिला बैंक परिशत का चुनाव नहीं जीता था वे जिला बैंक से अपील कर रहे हैं कि 22 से 30 मद्द बाताओं का अप्रहन करें भुकतान करें और फिर बैंक का चुनाव जीते फिर राज्ये जीते यानि वे स्ट्रीट किर्केट जीत कर वर्ल्ड कप जीतने की बात कर रहे हैं इस तरीके से तंज जो है वो बीजेपी पर कसा गया है लेकिन बीजेपी साफ़तोर पर यह कह रह तरीके से नारायंट राने उनके बेटे नितेश राने के खिलाब जडियंत्र हजाक्या उन पर FIR तरच की गई एक हत्या की कोशिश के आरोप में यह FIR तरच की गई है इसके लावा पीजेपी के जो दूसरे नेता सिंदुदुर्ख इलाके से आते हैं वहां उन्हें कुच कोशिश भी की गई वह भी साजिश और जडियंत्र एक वीडियो पूटिच में महाफिकास अगाडी सरकार का बेनकाप हो चुका है तो तमाम तरीके से रोकने की कोशिश की गई और साफतोर पर केंद्रे मंत्री नारायंट राने की और से यह कहा किया था कि सब कुछ सर्फ इसलिए हो रहा है ताकि इन चुनाओं में किसी तरीके से महाफिकास अगाडी सरकार जीत जाए और अभी तक जो जिला बैंक में खोटाले किये गई हैं जो आनिमयत्ताइं बरती गई हैं वो समके सामने ना आपाएं यही वजा है कि इस तरीके के हतकंडे जो हैं वो महाफि स्ट्री रिकित बता रहे हैं और वल्ड कभ जीतने कि बाद बीजेपी कर रही है साफ तोर पर कि यह कहा क्या क्या है कि छुनाब आप अब अगली बार ही जो होगी वो BMC का चुनाब जीतने की होगी और उसके बाद महराश्टर से किस तरीके से महाविकास अगाडी सरकार का सफाया होता है ये भी लगातार जो चैलेंज है वो BJP की ओर से शिवसेना और NCP को दिया जा रहा है और कहीं न कहीं शिवसेना और NCP और वहां सत्ता चला रही है वो बखोबी तरीके से जान चुकी है कि उनका फ्रस्टरचार उनके किये गए खोटाले उन पर भारी पड़ रहा है और यही वज़ा है कि तमाम जो निकाए चुनाव होए हैं जो इससे पहले MLC के चुनाव भी माहराश्ट में हुए है जिसमें 6 मे बेहत महत्पून चुनाव इसलिए क्योंकि कहीं न कहीं अभी तक जो जिला सहकारी पैंक हैं उसमें घोटाले ही महाविकास अगाडी सरकार की ओर से खिये गए हैं और खास तोर पर NCP और शिवसेना का वर्चस रहा है और जिस तरीके से बीजेपी उमितवार ने पैंक के च पास दोर पर आ चुकी है तो ऐसे में तमाम जो घोटाले तमाम जो भृष्टेचार जिला सहकारी बैंक में किये गई हैं जो अनिमत्याइं परती गई हैं वो अब खुलकर साफने आ सकती है तो जहां एक तरफ अलबसंख्यक मंत्री नवाह मलिक ने इस तरीके से पीजेपी पर जो जीत हासल की है उन्होंने उस पर तंच कसा है लेकिन वहीं दूसरी और नवाह मलिक की ओर से कहा किया है कि अजीत हुआर कौन है उन्हें इसे पहचानने की जरूरत नहीं है अजीत हुआर कौन है ये पूरा देश चांता है जिस तरह से हम माहराश्ट को जीतने की बा वाला बनाया किया है इस तरीके से उन्होंने तंच कसा है क्योंकि चंदरकांथ पाटिल से लेकर माहराश्ट के पूर मुख्यमंत्री देवेंद्र फर्णविस की ओर से बार बार के कहा गया है कि माहराश्ट में महाफिकास अगाड़ी सरकार पूरे पांच साल का कारेकाल पू कभी कॉंग्रिस पार्टी आरे तो कभी कॉंग्रिस पार्टी शिवे fazemा तो इस तरीके से उन्हों पार्टियों के फीतर चल रहे हैं और यहीं वजा है कि इस तरीके की सफाई बहुंत मुल आपको बता दें इस पूरी प्रेस कान्फरेंस के बाद नवाथ मलिक ने एक ट्वीट भी किया है नवाथ मलिक की सुई अभी भी PCB की उस चाशब guoi है अभी भी भी साफ़तुर्णी के आदेश बाखूधी नवाहск मलिक लगातार किसी ना किसी तरीके से समीर पान-खेड़े पर शवाल उठा रहे हैं उनकी जाच पर सब्सक्तालब उठा रहे हैं और उनका सब्सक्राइन नाय साल पर ट्वीड की किया है जिसें नोने लिखा है एक यह मेरे साल का संकल्फ है कि जालसाजी के खिलाफ मेरी लडाई जानी रहे क्या है 18 करोड रुपय की डील और 50 लाख रुपय की रिकाफरी की रिपोर्ट ये सवाल नवाफमलिक की ओर से पूछा क्या है अधिकाशियों को लोगों का पैसा बरबाद करने में कितना समय लगेगा ये सवाल भी नवाफमलिक ने किया है 18 करोड की डील मतलब वो डील उसका जिक्र नवाफमलिक कर रहा हैं जिसको लेकर समीर फानखेडे को खेरा किया था कि समीर फानखेडे ने आर्टियन खान को छोड़ने के लिए 18 करोड रुपय भागे थे इसके लाबा 50 लाख रुपय की रिकाफरी रिपोर्ट की बात हो रही है यानि शारुक खान की मैनेचर पूजा डड़लानी से जो 50 लाख रुपय जो लिये गए थे तमाम जो एंसीबी के गवा थे वो साफ ने आये थे तो उन पैसो की बात नवाफमलिक कर रहे हैं और साफ तोर पर समीर फानखेडे पर ट्वीट के जरके सीधे तोर पर नहीं लेकिन कही न कहीं घुमा फिराकर ये ट्वीट जो उनकी तरफ से किया किया है उन्होंने समीर फानखेडे पर निसना साथा है यानि अभी भी सुई वहीं लटकी हुई है क्योंकि समीर खान जो की उनके दाफात है जिनको बचाने के लिए नवाफमलिक ये सब कुछ पैतरे अपना रहे हैं उनकी मुश्किले बढ़ने वाली हैं नवाफमलिक की मुश्किले पहले ही पढ़ी हुई है और यही वजा है कि नवाफमलिक ने ये भी कहा है कि हम कोर्ट की लड़ाई लडएंगे सच साफने आएका नवाफमलिक ने कहा है कि भ्रस्ट अधिकारियों को डंडित किया जाएका मेरी लड़ाई अंतक जादी रहेगी नवाह मलिक आखर किस मूँ से ये ट्वीट कर रहे हैं क्योंकि भ्रस्ट अधिकारी और भ्रस्ट नेता कहां है ये खुलासा लगातार महराश्ट में हो रहा है एक के बाद एक महाफिकास अगाडी सरकार के तमाफ नेता तमाफ मंत्री ED, CPI और आयकर इभाग के शिकंजे में आरहे हैं उनकी रिडार पर आरहे हैं तमाँ जो बड़े चहरे हैं महराश्ट में महाफिकास अगाडी सरकार के वो हर रोज आपको ED, CPI या फिर आयकर इभाग के दफ्तर के बाहर दिख जाएगे जो पूस्ताच के लिए जिन्हें लग इसके लावा नवाफवलिक खुद जो वफबोर जमीन खोटाला है उसमें फसे हुए हैं इसके लावा उनके बेटे भी जो संपत्ती है जो अवैत तरीके से खड़ी दी गई थी उस माफले भी फसे हुए हैं उसमें आईकरिफाग के पास मोहित कामपोज ने शिकायत दर्ज क तो कि प्रस्ट अधिकारियों की बात नवाफवली करएं देखा सचिन्दवाजे जैसे अधिकारी जो आज सलाखों के पीछे हैं किस तरीके से उनसे वसूली कराई चा रही थी तो नवाह मलिक पहले अपने फ्रस्ट अधिकारियों का हिसाब किताब दे कि आखर क्यों किस तरीके से वसूली उनसे कराई चा रही है और ये पूरा वसूली का पैसा कहां तक पहुंच रहा है नवाह मलिक फिर बढ़ सकती है और हो सकता है कि दोबारा नवा फारिक को बॉम्बे हाई कोट में माफिन मांगनी पड़े। फिलाल आपकी इस पूरे माफने पर क्या राय हैं हमें कॉमेंट फोक्स में जरूर लिखें और चैनल को सब्सक्राइब करें।